चलिए जी, गुड इवनिंग, शुभ संध्या, राधे राधे, जय श्री कृष्णा सभी साथियों को। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube platform UP Sangam by MD classes पर। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। तो साथियों आज के सेशन में मैं आपको ये अपडेट देने के लिए हाजिर हुआ हूं कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से पीसीएस और RO ARO के एग्जाम, इसकी एग्जाम डेट और जो दो दिन में परीक्षा कराने को जो लेकर बात चल रही थी, इस पर क्या कुछ लेटेस्ट अपडेट है और जो भी अपडेट देने जा रहा हूं ये शत प्रतिशत सत्य निकलने वाला है और अगले कुछ दिनों में आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी देखने को मिल जाएगा। आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं पीसीएस की और उसके बाद बात करेंगे RO ARO की। तो अगर हम साथियों पीसीएस की बात करें तो हम जानते हैं कि साथियों पीसीएस की परीक्षा टली और फिर दिसंबर में इसके होने के कयास लगाए जा रहे थे कि 8 दिसंबर को पीसीएस की परीक्षा होगी। तो आपको बता दें कि दिसंबर में पीसीएस की परीक्षा नहीं होगी, इस बात की लगभग 99.99% संभावना है। ठीक है, तो दिसंबर में आपका पीसीएस का पेपर नहीं होने जा रहा है। अगली बात करें कि अब दिसंबर में नहीं होगा तो कब होगा। अब एग्जैक्टली कोई एग्जाम डेट तो नहीं बता सकता, कोई एग्जैक्ट महीना भी नहीं बता सकता, लेकिन कुछ संभावनाएं हैं। जरा देखिएगा कि आचार संहिता की बात करें साथियों तो कल यानी 29 अक्टूबर से आचार संहिता लग रही है और ये आचार संहिता साथियों 6 जनवरी तक रहने वाली है। तो 29 अक्टूबर से 6 जनवरी तक तो आचार संहिता है, ठीक है। तो इस दरमियान पेपर होने की संभावना न के बराबर है। कुंभ मेले की बात करें साथियों तो 13 जनवरी से कुंभ मेला शुरू हो रहा है और यह भी लंबा चलने वाला है, आप जानते हैं। और इसके बाद साथियों मार्च में क्या है, बोर्ड एग्जाम है, जिनको किसी भी परिस्थिति में टाला नहीं जा सकता, वो अपने समय पर होंगे। इसका यह मतलब हुआ कि दिसंबर में आपका पेपर पीसीएस का नहीं होने जा रहा है तो फिर जनवरी में भी नहीं होगा, फरवरी में भी नहीं होगा, मार्च में भी नहीं होगा। और इसका सीधा और साफ मतलब यह समझ में आता है कि अप्रैल में इसके होने की संभावना जताई जा सकती है। और अप्रैल में जताई क्या जा सकती है, 99% ये लगता है कि भाई अप्रैल 2025 में 2024 का जो पीसीएस है ये होगा। अब यहां समस्या ये है कि इस साल के पीसीएस का पेपर अगले साल होगा तो अगले साल का कब होगा, तो खैर ये देखने वाली बात है, लेकिन ये लोक सेवा आयोग की बहुत बड़ी गलती है जो जिस तरह से चीजें चल रही हैं। हालांकि इधर भी जिस तरह से प्रयास पीसीएस की तैयारी करने वाले प्रतियोगी परीक्षाओं के द्वारा किए गए हैं और धरने दिए गए हैं, प्रदर्शन किए गए हैं आयोग के सामने, उससे एक बात तो क्लियर हो गई है कि एक ही शिफ्ट में आप पेपर होगा, मतलब एक ही दिन पेपर होगा। ये जो अलग-अलग शिफ्ट में अलग-अलग दिन कराने की बात चल रही थी, इस पर लगभग मुहर लग गई है और कुछ ही दिन में आपको ऑफिशियली देखने को मिल भी जाएगा कि भैया अलग-अलग शिफ्ट में अलग-अलग दिन पेपर नहीं होने जा रहा है। अब अगर हम RO ARO की बात करें कि आप सोच रहे होंगे कि सर RO ARO की परीक्षा जो 22 दिसंबर को संभावित है या सॉरी जो डेट डिसाइड है, संभावित क्या है, डेट तो डिसाइड है, तो क्या ये पेपर दिसंबर में होगा?
तो आपको बता दें कि RO ARO की जो परीक्षा तिथि है ये बदलने नहीं जा रही है और इसकी भी 99.99% संभावना है कि इसमें कोई बदलाव नहीं होने जा रहा है। ठीक है, तो RO ARO को लेकर आप इस तरह की किसी गफलत में मत रहिए और अपनी तैयारी सही दिशा में सही तरीके से आगे बढ़ाते रहिए। आप जैसे भी पढ़ रहे हो, रिवीजन बना कर रहे हो, नोट्स बना रहे हो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के, या फिर मॉक टेस्ट लगा रहे हो, टेस्ट सीरीज दे रहे हो मतलब, ठीक है, तो आप वो करते रहिए और सही दिशा में अपने आप को लेकर चलते रहिए। ठीक है भैया, और यह भी है साथियों कि RO ARO को लेकर कोई कुछ भी कहे आप कुछ मत सुनिए। आपके दिमाग में दिसंबर टारगेट होना चाहिए कि हमारे पास डेढ़ महीने का तकरीबन समय है और इसी में मैं अपने आप को झोंक दूंगा। ठीक है, आप चाहें तो साथियों हमारा जो RO ARO का डेडिकेटेड यकीन बैच 2.0 बैच है, इसको भी ले सकते हैं। अभी ये दिवाली ऑफर में भी है। अब लास्ट टाइम में आप कहेंगे कि सर ये बैच लेकर क्या फायदा, क्या हम इसको कंप्लीट कर पाएंगे? तो निश्चित रूप से आप इसको कंप्लीट तो नहीं कर पाएंगे साथियों, लेकिन ये है कि इसमें आप ये कर सकते हैं, सबसे बड़ी चीज कि हमने 5000 सुपर सेलेक्टेड क्वेश्चन दिए हैं, सब्जेक्ट वाइज चैप्टर वाइज। ठीक है, तो subject wise chapter wise 5000 super selected question हमने इस बैच में दिए हैं और ये एग्जाम ओरिएंटेड है। इससे आपके पिछली बार के एग्जाम में भी क्वेश्चन आए थे जो फरवरी में हुआ था और इस बार भी बनने की पूरी संभावना है। तो लास्ट टाइम में ये 5000 सुपर सेलेक्टेड क्वेश्चन आपके लिए काफी फायदेमंद हो सकते हैं। और इसके अलावा जब आप टेस्ट सीरीज लगाएंगे या चीजों को पढ़ेंगे तो अगर किसी टॉपिक में किसी सब्जेक्ट में डाउट होता है तो आप इस बैच से उस टॉपिक को, उस सब्जेक्ट को पढ़ भी सकते हैं और बहुत शानदार तरीके से, बहुत कॉन्सेप्चुअल तरीके से, लॉजिकल तरीके से, फ्लोचार्ट से, और जहां ट्रिक की जरूरत है ट्रिक का, या जहां मैप की जरूरत है मैप का इस्तेमाल करके इसमें चीजों को बताया गया है, पढ़ाया गया है। दिवाली ऑफर में बहुत नॉमिनल फी में मात्र 399 में उपलब्ध है, अवेलेबल है, तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। टिल एग्जाम इसकी वैलिडिटी रहेगी साथियों। और इसको लेने का सिंपल सा प्रोसेस क्या है तो ये देख लीजिए भाई कि सिंपल है कि प्ले स्टोर पर जाना रहेगा और हमारा official MD classes official app download करना रहेगा। इसको डाउनलोड करके अपना नाम नंबर डालकर रजिस्टर कर लीजिएगा। फिर जब आप ऐप ओपन करेंगे तो यहां पेड कोर्सेज का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहां आपको बैचेस नजर आ जाएंगे। इसमें यकीन बैच 2.0 खोजकर उसमें बाय now पर क्लिक करके आगे प्रोसेस करके आप ये बैच ले सकते हैं। बाकी अपनी तैयारी में लगे रहिए और यह जो जानकारी हमने दी है कुछ ही दिनों में आपको ऑफिशियली भी देखने को मिल जाएगी। और पूरी तरह से आश्वस्त होने के बाद ही, पूरी तरह से आश्वस्त होने के बाद ही हम आपके लिए जानकारी लेकर आए हैं ताकि आप सही दिशा में और सही तरीके से तैयारी अपनी बढ़ा सकें। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।